सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल कि सेलिब्रिटीज़ कैसे English बोलते हैं इतनी fluently
A little bit more stable ground. I called up my parents. Get started with this daunting task.
इतनी फ्लुएंटली वो कैसे बोलते हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या आप English बोलो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? मुझे लगता है आप English बोलो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने यही कोर्स आपके लिए स्टार्ट किया है कि कुछ formations आप सीखिए जिससे आपको डे टू डे लाइफ में English बोलने में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ है हम पहले वो करते हैं। Hello guys, this is Mohd Talib and I am here to teach you English and enhance your knowledge. Guys, आज मैं आपको ऐसे चार फॉर्मेशन बताने वाला हूं जिसको सीखकर आप English बोल सकते हैं, कोशिश तो कर ही सकते हैं एटलीस्ट, ठीक है। ये फ्रॉम बिगिनर है, बहुत ज़्यादा इजी तरीके से मैं आपको समझा रहा हूँ और बहुत ज़्यादा अच्छे से आप समझना और उसे याद करना, नोट्स बनाना। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला फॉर्मेशन हम सीखते हैं इन टर्म्स ऑफ। गाइस बहुत ज़्यादा इजी है, इसका Hindi में मतलब होता है के मामले में। फॉर एग्जाम्पल, मैं वहां जाने के मामले में बहुत बुरा हूं। In terms of going there I am very bad. दूसरा एग्जाम्पल देखिए, मैं उससे बात करने के मामले में बहुत बेकार हूं। I am very bad in terms of talking to her. समझ में आ रहा ना आपको? मैं दो एग्जाम्पल दूंगा, बहुत ईजी है। अब एक सेंटेंस आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, मैं फोन चलाने के मामले में बहुत अच्छा हूं। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट फॉर्मेशन पर, जो कि है इंस्टेड ऑफ। इंस्टीड नहीं होता, ये इंस्टेड होता है। इंस्टेड ऑफ का मतलब होता है के बजाय। फॉर एग्जाम्पल, तुम खाना खाने के बजाय सो रहे हो, you are sleeping instead of eating food. बना रहे हो ना आप सेंटेंस, ऐसे आप सेंटेंस बनाओ, बहुत ज़्यादा इजी है। लिख लो, याद कर लो, दिमाग में घुसा लो, बहुत ज़्यादा इजी सेंटेंस है। फॉर्मेशन से आप फॉर्मेशन की मदद से भी English बोल सकते हो, ठीक है। मैं खाना खाने के बजाय रो रहा हूँ, I am crying instead of eating food. Of के बाद आईएनजी फॉर्म लगानी है वर्ब की, बस। वो यहाँ आने के बजाय उसके घर जा रही है। ये सेंटेंस आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। मैं दो दो एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ कि वीडियो छोटी रहे और आपको जल्द से जल्द समझ में आ जाए। अब चलते हैं नेक्स्ट फॉर्मेशन पे। अब हम देखते हैं guys how come. How come का मतलब क्या होता है? ऐसे कैसे। आप बोलते हैं ना Hindi में, ऐसे कैसे तुम बात कर रहे हो, ऐसे कैसे तुम वहां जा रहे हो, ऐसे कैसे वो तुम्हें मार सकती है। तो इसीलिए हम यूज करते हैं how come. देखिए सेंटेंसेस, तुम ऐसे कैसे वहां जा रहे हो, how come you are going there. अब इसके आगे आपको क्वेश्चन मार्क लगाना जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल, ऐसे कैसे वो तुम्हें मार सकती है, how come she can slap you. अब एक सेंटेंस आप बनाइए, ऐसे कैसे वो मेरे पास आ सकती है। अब चलते हैं नेक्स्ट फॉर्मेशन।
नेक्स्ट फॉर्मेशन है इफ इट गोज ऑन. इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है जैसा आप Hindi में बोलते हैं ना, अगर ऐसे ही चलता रहा तो तुम मर जाओगे, अगर ऐसे ही चलता रहा तो तुम English नहीं बोल पाओगे, अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो यहाँ नहीं आ पाएगा। इसे Hindi में बोलते हैं ना, इसे English में हम बोलेंगे if it goes on. For example, अगर ऐसे ही चलता रहा तो तुम English नहीं बोल पाओगे। If it goes on you will not be able to speak English. अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो यहाँ नहीं आ पाएगा। If it goes on he will not be able to come here. अब एक सेंटेंस आप कमेंट बॉक्स में बताइए, अगर ऐसे ही चलता रहा तो ये फोन टूट जाएगा। ये थे हमारे चार फॉर्मेशंस। देखिए आप लोग जल्द से जल्द इन फॉर्मेशंस को लिखिए, याद कीजिए, और जब आप याद कर लें तो इसको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, लिटरली मैं बता रहा हूँ, आप नहीं सीख पाएंगे। मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था, लास्ट वीडियो हमारी कीप्स और कीप पर थी, विल कीप, कैप्ट और कीप मैंने समझाया था। अगर वो वीडियो आपको देखनी है, देखनी क्या है, ज़रूर देखिए, क्योंकि वो फॉर्मेशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। You know what, all the people will जज you when you will try to speak English, but don't listen to anyone. You have to speak English and you will speak English. And मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको English सिखाकर ही मानूंगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। Thanks for watching.